नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। दोस्तों, यूके में कुछ साल पहले जब Boris Johnson वहां के प्रधानमंत्री थे तो धर्म को बेहतर समझने के लिए कमीशन का गठन किया गया था। यह कमीशन ने फाइनली अब जाके अपना रिपोर्ट शेयर किया है और इस रिपोर्ट में ऐसा पाया गया है कि जो Sikhs एंड Hindus हैं वो एक्सट्रीमिस्ट हैं। इसके सिवा इस रिपोर्ट में हर धर्म के बारे में कुछ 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 बातें की गई हैं जो कि आज हम चर्चा करेंगे। पर दोस्तों यहां पे कहना चाहूंगा, hindus के बारे में तो यहां तक कहा गया है कि इनमें इतनी ज्यादा रेडिकलिज्म बढ़ रही है कि आने वाले दिनों में ये british society को डिस्टेबलाइज कर सकते हैं, ऐसा इनका कहना है। दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं इस प्रकार की बात होगी तो British Sikhs एंड Hindus उनमें काफी ज्यादा नाराजगी है कि आप इस प्रकार की बातें कैसे कर सकते हैं। दोस्तों यहां पे कुछ बातें तो ऐसी है जो कि रियल सेंस में अगर आप देखें तो बहुत ही ज्यादा हास्यास्पद है। उन्होंने कहा है कि 2019 में जब hindus ने कहीं ना कहीं लेबर्स को वोट नहीं किया और कॉन्जर्वेटिव्स को एनमास वोट किया तो यह भी Hindu nationalism का नतीजा है। इसके सिवा इन्होंने यह भी कहा कि जो 2022 में लेस्टर में वायलेंस हुआ जिसमें hindus कहीं ना कहीं पीड़ित थे, वहां पे रहने वाले British Hindus जिसके पीड़ित थे, उसके लिए भी वही जिम्मेदार है। तो जाहिर सी बात है hindus भी यहां पर बोल रहे हैं अगर हम अपने अधिकारों के लिए खड़े हो तो क्या हम खुद पीड़ित होने के बजाय क्या हम खुद दूसरों पर उत्पीड़न करने वाले हो जाते हैं। तो इस प्रकार की बातें हो रही है। दोस्तों यहां पर एक एंगल यह भी निकल रहा है कि जो इस वक्त तत्कालीन यूके के प्रधानमंत्री हैं rishi sunak, वो अपनी हिंदू आइडेंटिटी को बहुत प्राउडली वेयर करते हैं, कैरी करते हैं। तो क्या यहां पे rishi sunak के खिलाफ एक पॉलिटिक्स हो रहा है कि वो उनकी जो आइडेंटिटी है उस पर अटैक किया जा रहा है सो that कहीं ना कहीं उनको भी ब्रांड किया जाए एज एन एक्सट्रीमिस्ट। तो क्या है ये सब कुछ, आइए आज की क्लास में इसी पर चर्चा करते हैं। आप देख सकते हैं इसको काफी ज्यादा कवर भी किया जा रहा है और British Sikhs एंड Hindus में काफी ज्यादा नाराजगी भी है इसको लेकर। दोस्तों इससे पहले आगे बढ़े आपको बताना चाहूंगा pathfinder बैच आपके लिए हम लेकर के आए हैं जिसके अंदर केवल आठ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में आपको नौ सौ से अधिक घंटे लाइव क्लासेस के मिल रहे हैं। Complete prelims mains interview cover किया जा रहा है, टेस्ट सीरीज मिल रहा है प्रीलिम्स के लिए भी मेंस के लिए भी। चालीस टेस्ट और टेन टेस्ट हैं दोस्तों प्रीलिम्स एंड मेंस के लिए। मेंस मेंटरशिप है, Interview गाइडेंस प्रोग्राम है, ये सब कुछ केवल आठ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में। कुछ ही दिन तक ये कीमत है दोस्तों, फिर कीमत बढ़ जाएगी। और हमारा बैच दोस्तों एक जून से स्टार्ट हो रहा है। pathfinder अग्निपथ बैच है दो हज़ार चौबीस एस्पिरेंट्स के लिए। हम ही सारे सब्जेक्ट्स कवर करेंगे और नए टीचर्स भी हम लेकर के आने वाले हैं, सो that holistic preparation हो सबसे कम कीमत पर, पर बेस्ट क्वालिटी। इसके सिवा पर्सपेक्टिव्स हम लेकर के आए, इसको जरूर देखिए। और समुद्र मंथन फ्री मॉक टेस्ट है तेरह मई को, तो जाके एनरोल कर लें। दोस्तों pathfinder अग्निपथ बैच और समुद्र मंथन दोनों का आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, पिंड कमेंट में भी मिलेगा, तो लिंक पर प्रेस करके आप एनरोल कर सकते हैं हमारे अग्निपथ बैच में। यूज the code pathfinder, तो आपको आठ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में सब्सक्रिप्शन भी मिल जाएगी। दोस्तों न्यूज में अगर हम देखें तो Bloom Review नाम का UK Govt commissioned रिपोर्ट सामने आया है, जिसमें British Sikhs and British Hindus अगर आप देखें तो काफी ज्यादा जिससे नाराज है, क्योंकि दोनों को ही Sikh extremism, Hindu nationalism की बात यहां पर की गई है। जब किस चैप्टर में है, Faith-based Extremism वाला जो चैप्टर है, आप देख सकते हैं ये रहा कॉलिन ब्लूम जो कि इस रिपोर्ट के, जिन्होंने इस रिपोर्ट को लिखा है। और ये आप देख सकते हैं यूके सरकार की जो वेबसाइट है वहां से आप एज इट इज ये Bloom Review डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हैं रिपोर्ट Boris Johnson ने कमीशन किया था जब वो प्रधानमंत्री हुआ करते थे, और रिपोर्ट ने साफ-साफ कहा है कि जो Faith-based Extremism है वो कहीं ना कहीं इनकम्पैटिबल है ब्रिटेन के साथ, जो कि एक ग्रेट लिबरल डेमोक्रेसी है। तो अब देखते हैं इस रिपोर्ट में क्या है। दोस्तों कॉलिन ब्लूम जो कि इंडिपेंडेंट फेथ एंगेजमेंट एडवाइजर है, जो आप तस्वीर में इस वक्त देख रहे हैं, इन्होंने 3 साल रिसर्च किया गवर्नमेंट कैसे धर्म के साथ एंगेज करे। दोस्तों अलग-अलग फेथ ग्रुप्स के साथ एंगेज किया और फाइनली ये 159 पेज का रिपोर्ट लिखा है। रिपोर्ट का नाम है डज गवर्नमेंट डू गॉड। दोस्तों अब ये डू गॉड क्या है दोस्तों, बेसिकली ये कोई शुद्ध अंग्रेजी नहीं है, ये एक प्रकार का स्लैंग है। हुआ यूं कि ब्रिटिश प्राइम मिनिस्टर के ही ऑफिस से एक प्रेस जर्नल ने पूछा था आपके भगवान के बारे में क्या यकीन है, तो उसने ये साफ-साफ कहा था at government we don't do God, यानी कि हम गवर्नमेंट में भगवान पे यकीन नहीं करते। और तब से कहीं ना कहीं ये जो फ्रेज है ये मेन स्ट्रीम हो गया और उसी को ध्यान में रखते हुए इन्होंने ये रिपोर्ट का नाम डाला है। क्या गवर्नमेंट भगवान में यकीन करती है, कैसे इंगेज करती है, वो कहना चाह रहे हैं इस स्लैंग वाले फ्रेज के साथ जो रिपोर्ट का टाइटल है। तो पर्पस था दोस्तों कि गवर्नमेंट इस रिपोर्ट के द्वारा क्या करेगी कि फेथ बेस्ड ग्रुप्स जो कि रियलिटी है, धार्मिक ग्रुप्स रियलिटी है, उनके साथ बेहतर इंगेज कर सके, बेहतर अंडरस्टैंडिंग हो सके फेथ की। तो अगर हम धर्म को बेहतर समझेंगे, मजहब को बेहतर समझेंगे, तो ही कहीं ना कहीं गवर्नमेंट उन सिस्टमिक इश्यूज को टैकल कर पाएगी, जिसमें उन्होंने साफ-साफ एग्जाम्पल दिया है फोर्स्ड मैरिजेस का, चाइल्ड सेफगार्डिंग का, extremism का। तो ये सब तभी वो बेहतर डील कर पाएंगे जब उसको समझेंगे, जो कि बात बिल्कुल सही है। पर दोस्तों यहाँ पे क्या फाइंडिंग्स है जो कि मेन इश्यू है, आइए उसको एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले सिखिज्म पर देखते हैं। जो ब्रिटेन में रहने वाले sikhs हैं, British sikhs हैं, उसके बारे में, उनके बारे में क्या कहना है। रिपोर्ट का कहना है कि एक कंसर्न है क्योंकि विद इन दी Sikh फेथ एक एक्सट्रीमली वोकल ग्रुप है, यानी बोलने वाला ग्रुप है जो कि हाईजैक कर लिया है पूरे के पूरे धर्म, धर्म के लोगों को। और ये वो लोग हैं जो कि अब प्रो खालिस्तान नैरेटिव चला रहे हैं, खालिस्तान की बात करते हैं। दोस्तों यहाँ पे उनका कहना है कि देखिए सारे sikhs ऐसे नहीं हैं, लेकिन Sikh के कुछ लोग ऐसे हैं जो कि कम है लेकिन ज्यादा वोकल हैं, ज्यादा तेजी से अपनी बात इस प्रकार से करते हैं कि आज खालिस्तान नैरेटिव लग रहा है जैसे सारे sikhs ब्रिटेन में वही उसी की डिमांड कर रहे हैं। तो इस रिपोर्ट का कहना है कि दोस्तों ये एक एथनो नेशनलिस्ट एजेंडा है। नेशनलिस्ट यानी एक स्टेट का क्रिएशन, एक कंट्री का creation on the basis of ethnic grounds, किसी एथनिसिटी के को आधार बना के देश बनाना है ना, सिखिज्म को आधार बना के खालिस्तान बनाना। तो इस प्रकार से उनका कहना है कि इस प्रकार से ये एथनो नेशनलिस्ट एजेंडा अपना चला रहे हैं और उसके लिए वॉयलेंस करने के लिए भी तैयार हैं, लोगों को डराने के लिए भी तैयार हैं, सो दैट एक इंडिपेंडेंट खालिस्तान वो बना सके। दोस्तों यहाँ पे आपको कहना चाहूंगा, न्यू दिल्ली ने भी सेम लंदन को एलेज किया था कि आपने ज्यादा किया नहीं है, खालिस्तान मूवमेंट जो यूके में इस तेजी से फैल रहा है, पसर रहा है, उसको आप कंट्रोल नहीं कर रहे हैं। क्योंकि दोस्तों इसी साल के मार्च की बात है, प्रो खालिस्तानी एक्टिविस्ट ने इंडियन फ्लैग को इंडियन हाई कमीशन से निकाल दिया था जब प्रोटेस्ट के दौरान, उसी प्रोटेस्ट के ये फोटोज भी हैं। तो उसी को ध्यान में रखते हुए इस रिपोर्ट ने साफ साफ कहा है हमें खालिस्तान से कोई दिक्कत नहीं है, आपको मांग, मांगना है मांग कीजिए, लेकिन कह रहे हैं कि आप वायलेंस ना फैलाएं, ऐसा उनका इस रिपोर्ट में कहना है। अब इस्लाम पे क्या कहना है आइए देखते हैं। तो रिपोर्ट का कहना है जो जेल्स में प्रिजनर्स हैं अक्रॉस ब्रिटेन, उनको इस्लाम में कन्वर्ट किया जा रहा है। किसके द्वारा? मुस्लिम इनमेट्स के द्वारा, और इसके लिए वो प्रोटेक्शन भी दिया जाता है। क्या मतलब? मतलब क्या है दोस्तों, जो रिपोर्ट का कहना है, ये देखिए लाइन है, होता यूं है दोस्तों, जो कुरान है, होली कुरान है, उसको न्यू प्रिजनर्स के बेड में रख दिया जाता है और उनको चॉइस दिया जाता है, या तो कन्वर्ट हो जाइए या फिर आपको मारेंगे पीटेंगे और नुकसान पहुंचाएंगे। तो इस प्रकार से कह रहे हैं कि कॉलिन ब्लूम का कहना है कि एक तरीके से फोर्स किया जा रहा है इस्लाम कहीं ना कहीं वहां के प्रिजन इनमेट्स में। तो इसके लिए अगर आप देखें तो वो कहते हैं कि इस्लाम और इस्लामिज्म में अंतर होना चाहिए, इस्लामिक extremism टेररिज्म सबसे बड़ा खतरा है, लेकिन वो कहते हैं मुस्लिम्स एज अ होल को हमें इस प्रकार से ब्रश नहीं करना चाहिए, जो कि बिल्कुल सही बात है, क्योंकि उनका कहना है कि खुद सबसे बड़े विक्टिम है इस्लामिक extremism के। Most of the Muslims are kind, decent, generous people, अच्छे लोग हैं, सब अच्छे हैं, लेकिन बस कुछ माइनॉरिटी सेक्शन ऐसा है जो कि हाईजैक कर लिया है और आज पूरे के पूरे धर्म के लोगों पर कहीं ना कहीं अपना उनका जो वर्जन है वो थोप दिया जा रहा है और वो let down हो रहे हैं और उनको कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती है कुछ सेक्शन ऑफ लोगों के द्वारा जब कुकृत्य किया जाता है। अब दोस्तों hindus पे क्या कहना है, तो इस पे देखिए Sikh extremism, Hindu nationalism को Islamist extremism, white supremacy, black nationalism, Buddhist nationalism के साथ यूके में फीचर किया गया है। रिपोर्ट का कहना है हिंदू नेशनलिस्ट वो है जो कि Hindu political interest in India रखते हैं। उनका कहना है कि यही वो ग्रुप है जिसने 2019 के इलेक्शन में पब्लिक फिगर्स को टारगेट किया था। क्या हुआ था दोस्तों एग्जैक्टली? तो यहां पे आपको बताना चाहूंगा कि ऐसा कहा जा रहा था 2019 के यूके पोल में, आप देख सकते हैं ऐसे न्यूज फाइंडिंग्स हैं जो कि मैंने भी देखा कि ज्यादा से ज्यादा अधिकतर इंडियंस लेबर्स के खिलाफ वोट किए थे। दोस्तों आपको कहना चाहूंगा ये कश्मीर वाला साल था 370, हटा था और उसके बाद यूके सरकार पे कहीं ना कहीं जो लेबर्स थे उन पे भी इंडियन इंडिया ने कहा था कि जो लेबर्स हैं उनको इंडियंस जो थे वहां पे ब्रिटिश इंडियंस थे उनको कहा गया था कि उन्होंने खुद कहा था कि हम लेबर्स को वोट नहीं देंगे। तो यहाँ पे ऐसे भी आरोप है कि कुछ व्हाट्सएप मैसेजेस फैले थे जिसमें British hindus को अर्ज किया गया था कि वो लेबर को वोट ना दें, कंजर्वेटिव्स को वोट दें। पर दोस्तों ये तो हर जगह चुनाव में होता ही है एंड कहीं ना कहीं लोग वोट इस प्रकार से एक तरीके से बंद के देते हैं। तो इसको ये कह रहे हैं कि ये Hindu nationalism है, तो ये कहीं ना कहीं बहुत अजीब सी बात है। अगर वो तो डेमोक्रेटिक तरीके से अपना वोट देने का अधिकार एक्सरसाइज कर रहे हैं और ये तो हर जगह होता ही है। वैसे ही इस रिपोर्ट ने hindus को 2022 में हुए लाइस्टर अनरेस्ट के लिए भी ब्लेम किया। आप यहाँ पे तस्वीर में देख रहे हैं दोस्तों, लाइस्टर अनरेस्ट की ही ये तस्वीर है। इसमें अगर आप देखें तो हुआ यूं था, India versus Pakistan Asia cup का मैच हुआ था जिसमें पाकिस्तान हार गया था और इसके बाद इंडियंस जो थे वहां पे वो सेलिब्रेट किए थे और धीरे-धीरे उससे सामने वाले जो पाकिस्तानी थे वो इसको पसंद नहीं किए और उसके बाद वायलेंस में ये तब्दील हो गया और काफी ज्यादा जो इंडियंस वहां पर रहते थे उनके खिलाफ उनको वायलेंस फेस करना पड़ा। दोस्तों यहाँ पे अगर आप देखें तो इसके लिए भी वो hindus को ब्लेम कर रहे हैं इस रिपोर्ट में। इसके सिवा आपको यह भी कहना चाहूंगा, इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि जो earlier generation of British Hindus थे वो स्मॉल माइनॉरिटी थे, लेकिन अब जो है जो hindus हैं वहां पे वो पैशनेट होते जा रहे हैं अपने हिंदू पॉलिटिकल इंटरेस्ट्स उनके जो इंडिया में है उसके साथ अपने आप को आइडेंटिफाई करते हैं और ये british society को डिस्टेबलाइज कर सकते हैं। गवर्नमेंट को अब जागरूक होना पड़ेगा। ये जो extreme Hindu nationalism, Buddhist nationalism फैल रही है उसके खिलाफ अब आवाज उठाना होगा। तो इस प्रकार की बातें इस रिपोर्ट में की गई हैं। जाहिर सी बात है दोस्तों, इंडियन कम्युनिटी इसको लेकर काफी ज्यादा कहीं ना कहीं उनमें इस पूरे रिपोर्ट को लेकर उनमें बहुत ज्यादा नाराजगी है। उनका कहना है कि जो hindus को आप लाइस्टर में ब्लेम कर रहे हैं, कई रिपोर्ट्स है जिसमें कहा गया है कि ये violence pro ISIS anti Hindu hate preachers ने फैलाया है, जो कि फेक न्यूज फैला रहे थे और उसके बाद कहीं ना कहीं hindus को टारगेट किया गया है। तो ये Hindu nationalism कैसे है? क्या अपने अधिकारों के लिए खड़ा होना आपको एक्सट्रीमिस्ट बना देता है? दोस्तों यहां पे कहा जा रहा है कि यूके आर्टिफिशियली एक मंकी बैलेंसिंग कर रहा है, बाकी धर्मों के लिए जो लिखना था तो hindus को कैसे छोड़ दे, तो इसलिए hindus के लिए भी लिख लिया। और साथ साथ एक imaginary boogie man, boogie man दोस्तों क्या होता है, जिसको बच्चे को कहते हैं ना सो जाओ नहीं तो वो आ जाएगा, है ना, खा लो नहीं तो आ जाएगा, किसी के नाम से डराते हैं ना उसको बूगी मैन कहते हैं। तो कुछ वैसा ही इमेजिनरी बूगी मैन यहाँ यूके बना रहा है। दोस्तों यहाँ पे hindus का यह भी कहना है, जो British hindus हैं उनका कहना है कि यहाँ पे rishi sunak पे अटैक किया जा रहा है, ये इंटरनल पॉलिटिक्स एट प्ले है, क्योंकि rishi sunak उन प्रधानमंत्रियों में से हैं जो कि प्राउडली अपनी हिंदू आइडेंटिटी को कैरी करते हैं। तो यहाँ पे hindus को अगर इस प्रकार के ब्रश से पेंट किया जाएगा तो वो अपने आप को hindus से जोड़ पाने में अब जब जोड़ेंगे तो उनको कहा जाएगा आप रेडिकल हैं, रेडिकल हैं, रेडिकल हैं। दोस्तों यहाँ पे ये भी आपको कहना चाहूंगा, हिंदूज, इंडियन कम्युनिटी ने ये भी कहा कि British Hindus ने कैंपेन किया था 2019 चुनाव में लेबर्स के खिलाफ, तो क्या इससे वो एक्सट्रीमिस्ट हो जाते हैं? क्या आपका जो ग्रेट ब्रिटिश डेमोक्रेसी है जिसकी आप बात करते हैं, क्या वो इस चीज की आजादी नहीं देता कि हम लोगों को चुनाव में परसुएशन करें, कैंपेनिंग करें, अपने हितों को प्रोटेक्ट करें? क्या आपकी ग्रेट ब्रिटिश डेमोक्रेसी ये सब की आजादी नहीं देती? फिर काहे की ग्रेट ब्रिटिश डेमोक्रेसी है आपकी? फिर तो ये सब कहीं ना कहीं एक प्रकार से क्या हो गया आपको मालूम ही है, आप कमेंट में मुझे बता सकते हैं। दोस्तों pathfinder बैच है, आपको वापस कहना चाहूंगा कि वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा और साथ साथ pathfinder बैच नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, जाके सब्सक्राइब कर लें। आठ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में है। Use the code pathfinder, complete UPSC preparation आपकी यहाँ पर होती है।